लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें कोड बेल रचे करें प्रॉस्ट आल्स करें झाल कि लिए करें जsqušे क लिएक गहाऊ सब्सक्राइब करें झाल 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 पुष्याव पुष्यू पुष्यू झाल पुष्यू आज पुलिस वालों से कोई डरता ही नहीं यह तो पुरानी बात है क्या कहां को डरता नहीं ची नहीं जवान लड़किया अपने घर से निकल नहीं सकती तो सौलक पर चलिया में फटपाप पर चलिया आपका एक्सिनेट नहीं होगा लगता है आपके उपपर का माला खाली है आप कुसे बालू? आपकी अकलमंदी की बातों से लगता है कि खोपड़ी का कमरा खाली पड़ा हुआ है करेक्ट खामोश तो साल भर से मामले ही मामले चलिया रहे है साल भर से इसके तो गोड़न जिबली हो गई आप क्या पहले किसी सिनिमा में काम करते थे इनको मना कीजिए ना सर इस्क्रिजी मेडम ये अपनी अकलमंदी की वज़े से सब इंस्पेक्टर से हवाला बन गया दुनिया आगे बढ़ती ये पीछे जा रहा है सर फाइदा होता ना आदी बुड़ा नहीं होता देख लिए आपने अब चुप रहो तुम खर बताईए क्याना के जाती है आप अब मैं क्या को हूँ इन्होंने टोक टोक के मेरा दिमाग फिरा दिया है ए तू बताना सर एक बदमाश कॉलेज के गेट पर रोजाना खड़ा रहता है और हमें आते जाते देखकर आख पारने लगता है बास इतनी सी बात के लिए इतनी बड़ी परिश्या नहीं ये ये इतनी सी बात है पिछले एक साल से ये बत्तमीजी चल रही है क्या आपका कानून इस बत्तमीजी का इलाज नहीं कर सकता देखे मेडम आप फिकर मत कीजिए मैं खुद कल आपके कॉलेज में आऊँगा और इस बत्तमाश को रंगे हाथों गिरफतार करूँगा इसकी कोई जरूरत नहीं मैं उसे पकड़ कर लाई हूँ लीजे यह क्या है यह रसी खीश लीजे मुल्जिम खुद अंदर आजाएगा खीश यह क्यों बैं उन लड़कियों का देकर आख मारता है अबे तेरे कसे बड़ा यह डंडा है और तू इसे आख मार रहा है मुझे आख मार रहा है यह जो जाएगा मुझे कुछ हॉरा रहा है आपको कुछ नहीं हो रहा क्या बंड करेशी माफ करना सर जब मैं मेरी माके पेट में था मेरे बापने भी मेरी माकों आख मारी उन दोनों की शादी हो गई उसके बाद मैं पएदा हो गया सर पाइदा होती मैने आक माना सिखा, ये तो हमारी खांदानी बीमारी आगा 15 देन हवालात में बंद करो, सब खांदानी बीमारी दूर हो जाएगी लेजा इसे चल दो हवालात में, अब तमीज कही का लीजे मेडम, आपके मुझ्रिम को बंद करती है, अब तो ठीक है ना थैंक्यू आइंदर कभी कोई भी तकलिफ हो, तो आप मुझे याद कर लेना जाए बाइ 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 बाइवनिंग वीडिफुल चल भाग यहाँजे, मुझे बात मत कर क्यों ने करूँ, मैं तो करूँगा, तुम सुनो या न सुनो, हम तो हाले दिर सुनाएंगे जाता है यह मार्क है का, सुबह छे बेचे का गया, इतनी रात गये वापस आया है और आप मसका लगा रहा है, गुड इउनी, ब्यूटिफुल अब मैं क्या करूँ बुआ, अपनी किसमत में तो लगाने ही लिखा है, गुंडों को डंडा और बुआ को मसका जानती हो बुआ, गुंडों का एक खतरनाग गैंग, जो पुलीस को दो साल से तंक कर रहा था क्या? आज मैंने अपने जान पर खिल कर उन्हें गृफतार कर लिया, हस्दै भाड में गई तरी क्या ही? अरे तेरे पिता ने तुझे मुरी हवाले किस तरह किया था, मालूम है? के बहन इसकी मा नहीं है मैं इसे तुम्हारे हवाले कर रहा हूँ, तुम्हारी कोद में डाल रहा हूँ, समझ लो, यह तुम्हारा ही बेटा है और फिर अपनी इस्टेट और जंगल के कारोबार में फस किया, और मुझे इस जंगली बच्चे के चक्कर में फसा गया आज तुझे कुछ हो गया होता, तो मैं ते अरे पिता को क्या जवाब देंगे? अरे बुगा मुझे क्या होगा? मैं तो उस खांदान में से हूँ, जो हमेशे मौत से कुष्टी लड़ते आएं मेरे दादा जी, याने तुम्हारे पिता जी, मिलेटरी के बहुत बड़े ओफिसर थे, जिनने अपनी जान, देशे शान के लिए कुर्बान कर दी और फिर मेरे पिता जी, याने तुम्हारे भाई, एक बहुत ही मुशूर शिकारी है, जंगल का हर जानवर उनसे डरता है, जब ऐसे बहादुरों का खुन इस पाइप लैन में दौर रहा है, तो फिर मैं चुप कैसे रह सकता हूँ, बाईभार, खुरूर अच्छरी इस खाफ, जिए अच्छा नहीं है, मैरा मदला दुसरिवर रंग कर देखा हूं, रही रख, जिए अच्छा रहा है, बलता है हूँ, कि बमलता बढ़ने शेके नहीं है, यह क्या है, हाँ Mr.. Hey Mr.. Yes Madam What do you think? Nothing Nothing? मेरी पसं, तुम्हारी पसं, यह क्या बखबख हो रही है? मैं आप से नहीं, मैं तो इनसे कह रहा था, इनसे इनसे? अच्छा अगर दुबारा मेरी पसं, तुम्हारी पसं की बातें की तो मैं तुम्हें सीधा आईची के पास ले जाओंगी, खीच कर याद है न मेरा Mr.. Yes इसे पैकर टीजे? अच्छा जी देखो, यह कितनी अच्छी है, सिर्ष साड़े तीन सो रुपी है साड़े तीन सो रुपी है? नहीं नहीं बहुत महेंगी है कितने पैसे हुई? पैसे? पैसे तो आपके पतीन दे दिये वाट? पती? जी हाँ, वो दिखने जा रहे है देखा, इसे कहते है पती-पत्नी पत्नी ने साड़िया पसंद की नहीं कि पती ने बिना बताये बिल चुका दिया और एक तुम हो कि एक साड़ी खरीदने को कहती हूँ तो पागल कुत्ते की तरक आचने को डॉटते हो खुपसूरत साड़िया खुपसूरत पत्नी को ही अच्छी लगती है किसी भूतनी को नहीं साब फूल चाहिए हाँ फूल चाहिए तो सही लेकिन मेरे लिए नहीं वो लड़की आरे ने पीछे पंजाबी दोसमें उसके लिए ये पांच रुपे के फूल पैकर के उसे दिरना साब वो कौन है वो मेरी वो है क्या है कि हाँ हमारा वो वो हो गया अच्छा चग्रा हो गया मेम साफ फूल कितने के है पैसे के परवा मत कीजिए पैसे मिल गए पैसे मिल गए? किसने दी ये? आपके पती ने मेरे पती ने? हाँ, वो देखो कार में मेम साफ ये प्रेम का पंधन पांदन वाले फूल है इनका जोड़ा अपने बालों में सजा कर अपनी पती की तरफ देखोगी तो वो खायल पंची की तरना तुम्हारे चर्णों में गिर पड़ेंगे अहा क्या करता है विजय तु नहाने में एक घटा लगाता है अरे क्या करूं बुआ तुमने बातरूम इतनी दूर बनवाया है आने जाने में पॉना घंडा निकल जाता है हमारे मकान के सामने ट्रक क्यों अगर खड़ा हूँ है, इं मकान का निलाम करवान है क्या नहीं रे पगले अपने मकान का बगलवाला हिस्सा बरसों से खाली पड़ा था सोच रही थी कि पड़ा पड़ा खराब हो जाएगा कौन बार बार सफाई करवाता रहे इसलिए मोह हिसा किराय पे दे दिया बड़े ही अच्छे और शरीफ लोग रहने को आएं तो भी बड़ी भूली ये बुआ अरे को शरीफ और अच्छा ही समझती रहती है बहुत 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 पुरा ना? बेटी बहुत बहुत पुराना लगता है अंदर जाके देशोगी तो मेरे मेहल लगेगा अरे वाह जिने हम ढूंटे रहे सारे जहां में वो आकर बस गए मेरे ही मकान में लाला लाला अप ममी ऐसे का देश रहो बई जी कौन सा अब है आप? जी मैं मकान मालिक का बेटा हूँ ममी पूरा घर तो सजावा है फिर आम इतना सामान क्यों ले आए यह तो घर की मालकिन की महरबानी है बड़ी भली औरत है पूरा सजा सजाया घर किराया पर दे दिया ओहु यह क्या किया तुम लोगो ने सारा सामान बे धंगे तरीके से रख दिया देखो वो सोफा है ना उसे इधर ले करा इधर लाओ और वो टेबल सेंटर में रख दो अहां वो रेडियोग्राम है ना उसे थोड़ा इधर करो अरे उधर नहीं कितनी बार को हूँ यह समझ में नहीं आता उमा वेती तुख्यू वेकार में परिशान तो नहीं डैडी यह लोग को समझते ही नहीं मैं तो तु जा आरामकर मैं सब ठीकर तु अ शैश्री अ रे तुम लोग ने साइटेबल यहां रख दी कितने बार कह चुकी हूँ यहां मत रखो तुम लोग भेरे हो क्या तू फिर शुरू होगी अपनी जबान बंद रख यहां मत रखवाईए ना अच्छा नहीं लगेगा प्लीज तुम लोग चलो चलो ना अपना काम करो चलो यह कबड यहां रखो तुम अच्छी बात नहीं है अच्छी बली दिख रेधी हर सुराग बंद करता जा रहा है कम से कम एक सुराग तो छोड़ देता मेरे लिए है मामी हम लोग वह पुराना वाला मकान इसली छोड़कर आए थे के वहां के लोग बंदरों जैसी हरकते करते थे यहां मालूम तो कर लिया ना के बाजु वाले हिससे में कोई बंदर बंदर तो नहीं है यह अवाज केसी ममी पता नहीं बिल्ली-बिल्ली होगी बंदरों से चूटे तो बिलियों में फसके अरे बाप्रे मुझे कॉलिज को देर हो रही है मुझे नाना है बातरूम कहा है ममी मकान के पिछवड है समल के जाना अरे क्या हो रहा है बेटा यू ठेर है मैंने क्यों पड़ा है अ ऐसे वह भुआ कि हमारे जो नए पड़ोसी आये ना उन्हेंने कुछ अलमारी यू खिसका ही कि चिपकली पिड़क से आकर मुझे किर गई उसे देख रहा तो कहां के रही है अरे बगर चिपकली ढूनेगा क्या ब्यूटी पर नहीं जाना है क्या यह मुझे से क्या बूशती है जाकर उस चिपकली से बूश क्यो गिरी कैसे गिरी कम गिरी मैं पीछे पड़ गई से लगाई यह लूब, से लग़ यह लूब, से लग़ से लग़ झाल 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 आज क्या हो गया इसे नहने का इराद नहीं है क्या हम इनकी फिराक में सूख रहे हैं और ये नहने नहीं जाती अजीब मुसीबत है अरे विजय अभी तक तुने नहाया नहीं बेथे अरे वाह कितने उचे विजार है तेरे वाह ममी मैं नहाने जा रही हूँ मैं समझ गया वुआ मैं समझ गया तुझे मैंने नहाने से बहुत ठेस पहुंची है मैं अपनी कुर्बानी को कुर्बान कर सकता हूँ लेकिन अपनी बुआ के दिल को ठेस नहीं पहुंचा सकता नहाने जा रहा हूँ मगर मैंने कब कहा कि मुझे दुख पहुंचा है कहने से क्या होता है तेरी शकल से साफ जाहिर है कि तुझे कितना दुख पहुंचा है और बड़ों को सुक पहुंचाना छोडों का धरम है और मैं अपना धरम निभा कर रहूंगा चला मैं अरे अजीव लड़का है गड़ी में तोला गड़ी में माशा जासी लीडरों की तरह ब्यान मतलता रहता है झाली में तोला टोला बेसिए पेलो तुझे है पारता हाँ इदर क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ बात्रूम में है क्या बात्रूम अरे बोलती क्यों नहीं क्या हुआ बात्रूम में ममी बात्ये मैं मैं बात्रूम में न आ रही थी ला तो उस वक्त ऐसी भी क्या बात हो? बोल न उस वक्त तुमसरे बात्रूम से बहुत बड़ी छिपकली मुझपर गिर पड़ी इतनी सी बात के लिए इसना चीछना चलाना था तौबा, मेरी तो जान ही निकल गई थी किया क्यामत आगी जाब जल्दी से नाइए जटी भी कमाने आपका बहुत बहुत शुक्रिया भगवान आपको सदा सुखी रखे ये सादू माहत्माओं की तरह आशिरवाद किन चक्रों में दे रहे हैं? अरे चक्कर, चक्रा तो मैं गया था मैडम अगर आपने चिपकिली का भाना करके मेरी जानना बचाई होती तो आपके डैडी और ममी के जूतों और लातों की बाविच से मेरा हुलिया बगड़िया होता आपने मेरी जान बचाई उसका शुक्रिया उसका आशिरवाद अरे आप हसके रही हैं? आपकी बाते सुनकर अच्छा एक बात बताईए मैं जब भी आपको देखता हूँ तो मेरे दिल में कुछ होने लगता है मुझे देखकर आपके दिल में भी कुछ होने लगता है देखे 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 आप हसरी और हसके बात टाल रही हैं बताईए ना चलिए नवी चल करना है मेरा मतलब है आप अपने बात्रूम में और मैं अपने चलो बेवे विजय अरे तू नहाने आया था और अभी तक एक घंटे से दात ही रगड़ रहा है तू नहीं जाता तो मैं जाओ अरे नहीं बुआ मैं पांच मिल्ट के बाद ना लूँगा पांच मिल्ट में क्या होगा रे अब क्या होगा और क्या नहीं होगा ये मत पूछो मैंने कानो मैं पांच मिल्ट की बात ना लूँगा ये भी अजीब लड़का है एक घंटे से ताथ ही रगड़ रहा है और कुछ पूछो तो कैदा मत पूछो, इसका क्या मतलब है? अब फजूल की बातों में उलज कर अपने वक्त की जाय करे हो, तुम जाओ ना मैंने काना, मैं पांच मिनिट की बात ना लूँगा ओ, हे भगवाद अब तक खड़े-खड़े दाल की इसरा था, अब खुरसत से बैटके दाल की इसरा है? बात यह है बुआ, कि अगर मैं खड़े-खड़े मांजूगा ना, तो थुक दूसरी तरफ गिरेगा, आने-जाने वालों पर उड़ेगा, इसलिए मैं बैटकर मांज जा था, लेकिन तुम परिशान क्यों हो रही हो, जाओ ना बाबा अंदर अरे मुझे मंदिर के लिए देर हो रही है, मैं अभी ना आगा, मेरी प्यारी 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 बुआ, सिर्स पांच मिनिट और अरे एक देर घंटे से तु पांच मिनिट कर रहा है, अभी तक पूरी नहीं होई किसे अरे बाबा, मैं तुम्हारे के हाँ जड़ता हम, प्लीर अंदर जाओ ना अजीब लड़का है, आजकल तुझे क्या होता जा रहा है, मुझे कुछ नहीं होता जा रहा हुआ, तुझे आना अंदर पीर जादी हो जादी हो बाबा अजीब मुसीबत है, पूरा का पूरा तुथ्विस खा गया और ये भाराने का नाम नहीं ले रही का बाइगी जब दो प्यार करने वालों की बीच, समाज की दिवार आजाती है तो बीच में से एंट की दिवार निकाल देनी चाहिए कैसे लगा मेरा आइडिया? अगर मैं राश्ट्रपती होती, तो तुम्हें इनाम में गोल मेडल जरूर देती है रहली? आउचुट आउच! दुखता है ना? लेकिन मुझे तो अच्छा लगता है अच्छा? क्या करती हूँ? दुखता है मगर मुझे तो अच्छा लगता है बहुत दुख रहा है? लाओ, सैला दू विजे, तुम चोरों को पकड़ने वाले इंस्पेक्टर ही नहीं हो बलके फुद एक चोर हो जिंदेगी में पहली बार चोरी की है वो भी तुम्हारे लिए इंस्पेक्टर साब, इस चुर्म की क्या सजा है? जानते हैं? जाने मन, अपने दिल के कैद खाने में कैद कर लो उमर कैद की सजा भुगतने के लिए तयार हूँ बातें तो बड़ी मीठी मीठी करते हैं पहली बार कर रहा हूँ, वो भी सिर्फ तुम्हारे लिए अच्छा? कस्म से, तो फिर शुरू हो जाएं? क्या शुरू हो जाएं? प्यार का खेल क्या? मेरा मतलब है, प्यार से नहाना शुरू करने क्या जाएं कैस नहां जाएं आएं आएं व्यार क्या जाएं आजा एक हो जा, मैं तेरी, तु मेरा, आजा, आजा, एक हो जा, तु मेरी, मैं तेरा, आजा, आजा, तेरा मेरा सात रहे, प्यार की बर सात रहे, धीवार कोई ना, चुछुछा ना, चुछुछा ना, चुछुछा ना, चुछुछा ना, आजा, एक हो जा, तु मेरी, मैं तेरा, आजा, आजा, तेरा मेरा सात रहे, प्यार की बर सात रहे, धीवार की बर सात रहे आण ञ cohortında किदो ओगना जो नोगना किद दों ऊदिए ऑंगle भीस्ब松 किरिव किया मार्स कितो ड़ करना कि भी कि ऻुड भीजर कित देल साज है जो हमने सोचा है जो हमने सोचा है ऑज़ दिए वदा किसा हो, यार। ना चुलाना, चुलानीचू वांटा वां अरे मैं शैंपो लाना भूल गही थी कमीरे जो जो हो ना मैं शैंपो लेकर आते हूँ प्लीज जिल्दी आना परस, एक मिनिट अभी तक तुम ही आई कड़ी हो अरे उमा की शादी की बात करने जाना है नो बच चुके जमनादासी वक्ते बहुत पक्के तुम जानती है इस बात को अरे बाबा, उमा नाने गई है वो आजाय तो मैं ना लूँ जा तुम ममी क्या हुआ अगर तुम पातुमें पहले चलीगी तो तुम पता नहीं क्या हो जाएगा अरे इसका तो दुमाह खराब हो गया जा तुम जादियो मैं देर हो रहे है प्लीज, ममी क्या प्लीज जा बॉल जा बोलू, मैं कैसे समझाओ किती देर लगा थी शैमपू लेने किसी और शैर गई है क्या शैमपू लेकर आ गई मैं तुमसे पूछ रहा हूँ मैं तुमसे पूछ रहा हूँ शैमपू लेकर आ गई मुझे जावाब दो नहीं तो मैं चूंटी मारूँगा ठीक है ठीक है पकलिया राजी संत्यों कहा हूँ यह क्या हुगया क्या हुगया मेरी तो जान ही निकल गई मैं नहा रही थी तो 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 उसी वास बात्रों के दूसरे हिस्ते से एक हाथ आया और मेरा कांदा पकल लिया अवगया आप तो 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 आप किसे बाहर निकल लिकली के लिक्या रही है अगर मेरा विजे नहा रहा है तो वह आपका बेटा है आप जानती है उसने कैसी कमीनी हरकत की ए तो.. आप का मतलब है मैं जूट बोलु रही हूँ कि हमारे घर में कोई जूट नहीं बोलता है तो आपके पीचे चोरों के चुपके ख़ड़ा है कुंडेयर मावली सरकों में चेड़ते हैं तू सुन और ये पुलीस वाला बात्रूमें गुद्के चेड़ता है आप खामोश रही है अपनी पती को लगाम लगाकर रखिये अरे इस उमर में भी जवान लड़को पर डोरे डालती है इस बूडी घोडी को देखो और मेरी जवान बेटे को देखो रहां तू सुनते जा रहा है और ये केसी केसी बाते कर रही है कितने साल हुए हमारी शादी को तुमने मुझे किसी आदमी के साथ बात करते हुए देखा अरे वाह इसका बेटा बदमाश है इसने छोट दे रखिये और इल्जान दुसरों पर लगाती है अपने इस लुच्चे बेटे को समाल कर रखिये वरना खुन खराबा हो जाएगा अजी कैसे खुन खराबा हो जाएगा पहले अपनी बीवी को काबू में रखिये ये एक नमर की जूटी है ये इस बात्रूम में नाह रहा था ये दूसरे में घुसी हुई थी बीच में दीवार थी वो कैसे हाथ बढ़ा कर उसे छू सकता है कैसे छू सकता है जाओ खुदी जाकर देख लो दोनों बात्रूम के बीच की दीवार में सुरम खुद रखी है इसने मैं अब भी खुद जाकर देखती है तुम भी जाओगी जाओगी विजाई ये क्यार कते है थू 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 कितने शरम की बात है अरे और अवरतों का भूगा तुमारा ये बेटा अपनी मा बरावर के और अवरत में हाट डलता है अर देखो पे शरम कैसा खड़ा है अरे अब तो तो इसे चुल्वबर भाने में डूब मरना जाए तुम साथ दरहसल बात है कि मैं समझा कि दूसरे बातरूम में आप है इसलिए मैंने क्या का रहा है सारी सर मेरा मतलब ना समझा कि आपकी बेटी है इसलिए मैंने हाथ बढ़ाया था मेरी बेटी समझा यो रासकल मेरे सामने क्या रहा है कि मेरी बेटी में हाथ डालना चाहता था ना रहत बत्तमीज लखंगे ने ने सर मेरी बात सुनिए असल में बात ही है कि आपकी बेटी और मैं हम दोनों एक दूसरे को चाहते हैं क्या जिया प्रेम करते हैं पनमाश कमीने जबान भखाब रुख वन्ना में घूसे मार मार करते हैं दाथ तो दूँ डेडी ये ठीक कहे रहें डेडी हाँ डेडी हम दोनों सच मुच एक दूसरे कुछ चाहते हैं डेडी डेडी पॉल्ड कब से चलना है तेरा ये प्रेम का लाट पॉल्ड ये इस तरह नहीं बोलेगी तुमाटों मैं देखती हूँ बे शरम बे हया तेरी हिम्मत कैसे हुई अपने जबान से ये बात उगले कैसे पॉल्स तेरा उसका रिष्टा क्या है जबाद दे में तो मैं तेरी जबान कहां डालूगी अपने लोगा इस तो चाते हैं पेव करते हैं इस से ज़दा और खुछ नहीं तुमने इसकी आखों का पानी कैसे मर गया है कैसी बे शर्मी से हमारे सामने अपने प्यार मुहबबत की बाते कर रही है और वो भी उस लड़के के साथ जिसकी जात पात हमारी विरादरी से अलग है अरे यह एसी लड़के का तो गला खोट देना चाहिए वात आना चाहिए इसे आज तो छोड़ देता है लेकिन आज की बाद ना तो तुम इस लड़के से मिलोगी ना उससे बात करोगी उसकी तरव आप उठाके भी देखा तो आगे निकाल दूँगा उसका जरा सा निखाल तो उससे निकाल का बाहर कर दो आज तक हमारे खांदान में किसी ने जात बि वह हम जोड़नेंगे और हमारे असुलों के खलाब चलने के कुछिश की तो टांगे तोड़का रपाइस बना कर घर के किसी कोने में डाल दूँगा आया समझ में बूआ मैं चट पर सोने जा रहा हूं बहुत परिशान हूं अच्छा था बूआ सुना तुमने मैं चट पर सोने जा रहा हूं हां हां सुन लिया चिल्दा तक क्यों है चिला कुन रहा कुमार एक शरीफ खांदान पैदा होने वाली बिटी अधी रात को अपने कमरे से बाहर नहीं निवनती है मुझे अपनी बेटी से उमीद है वह खांदान की इसदत को बरबाद नहीं होने जाए पर इस बापको अपनी बेटी से सरफ यही करना है वीजय हाँ इस दजार बेकार है बेटा उमार नहीं आएगी हाँ वीजय उसके पिता ने अपनी इज़त का वास्ता दे कर उसे उपर आने से रोक लिया है अरे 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 उमा बेटी अभी तक कौफी नहीं पी यह क्या हो गया तुझे राट को खाना भी नहीं खाना इस तरह कब तक रोती रहेगी यह ले कौफी पी ले और नहां यह ले ले मेरी अच्छी बेटी ले ले कि बुवा व बुवा हूं हाूं है अग्म्मेẩक पजाना राहा हूं हमेश्य गैसे के तोड़ी जा रहा हूं तुम इस से रोकषज़ने हो क्या तुम उसे तक जाना हमारे है ओ खिर तक जिस चीज को दुरोmm समझे अरे तुम बुड़े लोग क्या जानो प्यार किस चिस का नाम है प्यार किसे कहते हैं मालू है अरे तुम लोग तो पुराने ख्यालाद के कुए में फसे हुए में नखो कुए में से बाहर निकल कर प्यार के सागर में तेर कर देखो जिन्दगी का अंदाज बदल जाएगा बड़े आए मान मर्यादा वाले विजय अरे तुम मुझे इस तरह घूर कर क्या देख रही हो मैं इस तरह के खूसर बुड़े बहुत सरकेसे सॉल कर चुका हूँ और मैं इस केस को भी सॉल करके रहूंगा मुझे अपनी कामियाभी पर पूरे भरोसा है ये क्या बुआ मैं तुम्हे इतनी हिम्मत दिला रहा हूँ और एक तुम हो कि रोए चले जा रही हो क्या तुम मुझे कायर समझती हो मेरा नाम विजय है और मैं विजय हासिल करके रहूंगा मुझे ये रोना दोना बिल्कुल पसंद नहीं बंद करो ये रोना दोना अब बसो जिम्ये समाइल हरी अब रोना बंद करो बिल्कुल ये होई ना बात तु मुझे पुज़ा के रहेगा मैं वापस आते शादी की तारीख पक्की करूंगा तब तक तुम अपना ख्यार रखना मैं चलता हूं अच्छा जल्दी से आजा रभी चल आप ताटा बाई बाई ताटा बाई बाई ताटा मैं चलाए ताटा अच्छा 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 हलो, जमनाराची मैं जगमोहन बोल रहाँ हमने इसी साल उमा की शादी करने का फैसला किया कल बहुत शुमुरत है आप लड़की देखने आ सकते हैं मैं जी उससे क्या पूलिखना मेरा फैसला मेरी बीटी का फैसला हो सुनिये शादी ब्या कोई बच्चों का खेल नहीं है हाँ जाद, पाद, बिराजरी, खानदान सब का खायलखना पड़ता है सब जानते हैं मैं जाद, पाद का कितनी सक्ती से खायलखता हूँ कल जब आप आएं तो शादी का खोब मोरज निकलवाके आएगा सबाई हम यहाँ पकी कर लेंगे नवस्कार कहा जा रही है? क्या आप मेरी जुबानी सुनना चाहते हैं कि मैं कहा जा रही हूँ? शावाज उटी, शावाज तैडी, आपने फोन पर तो अपना फैसला सुना दिया है अब मैंने भी फैसला कर लिया है मैं मैं उनके खर्चा कर रहा हूँ पहतामीज, तुझे यह कहते हूँ शरम नहीं आती? जान की यह क्या कर रही है? इस पर हाथ उठा रही है इस पर जानती हूँ है? यह मेरी बेटी है मैं जानता हूँ इसने प्यार के मामले में जल्दबाजी की हम लोगों को अधेरे में रखा लेकिन मैं अपनी बेटी को जानता हूँ यह शादी के मामले में कोई जल्दबाजी नहीं करता हूँ कोई भी कदम उठाने से पहले अपने माबाब की इससका ज़रूर खैनाखेंगी यह रॉक जाएगी वापस अपने कमरे पे चली जाएगी आप ले कहा करते थे एक लड़की की जिंदगी के तेन हिससे होते हैं पश्पन जो माबाब के साहे में गुजरता है जवानी चुपपती के चन्नों में गुजरती है और बुड़ाबा अपनी उलाद के साहे गुजरता है और उसके बाद मौत के गोद में चली जाती है बच्पन में गुजर चुकी हूँ ड़ड़ी अब मुझे जिंदगी के दूसरे हिससे में देटेका माजमर के लिदा का बाद की अचासित की देटी कि फ्लीज के ज़ें और मुझे जाने दीजे जिंदगी में कियोऊी नसियति कभी ऐसे भी रंग दिखाएंगी मुझे मालूं नहीं था अब तुमने जाने का रशा ही कर लिया है तो तुम्हें रोखने का मुझे कोई होग नहीं है लिग, जाने से पहले मेरा एक काम करते हूँ एक मिनद, मैं अभी है अमा, लेके, बच्चा जब पैदा होता है तो माबाप उसके मुँँ में शकर का पाने डालते है जानती हो क्यों? ये उनकी बनकी प्रात्ना होती है कि बच्चे के आने वाली जिंदकी खुशियों की मिठास से बच्चा है आज तुम्हारी बारी है तुम, बढ़ा पे में मिठास तो खोलने हैं सकती कम से कम ये जहर तो मिला सकती हूँ लो बिटी, रिच्के जाओ मात रास्ते में जब को छोटी मोटी दिवार आ जाती है तो उझे ठोकर मार के गिरा दिया जाता है तुम भी इस जहर से अपने बाप की खानदा ने इजड़त की तिवार को ठिरा तो मुझसे जादा भागिश अली बाप कौन होगा जिसे मौँ अपनी बेटी के हटो नसीफ हो रही लो बिटी, मिला तो मौँ उसके बाद जहाँ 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 जाना और खुश है ना यह हो जहाँ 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 जहींकित जहाँ शाथा शाण की मैंना कहाता यह अई मेरी बेटी है अन्यूने क्या किया कि आपको बुलाई है कि आपको बुलाई है कि आपको में पेड़ी में नहीं पीता सरकार गुम जाओ कि आपको बुलाई में आपको बुलाई है कि कि आपको बुलाई है यह कि आपको बुलाई और रहें है अरे भाई ना तार भेजा ना टूंक कॉल किया बेरा खबर के तुम तो सिर्फिट इंकम टेक्स वालों की तरफ बस चले अए तार तो एक तरफ डेड़ी मेरे पास तो टूंक कॉल करने कभी वक्त नहीं था इसे खुद ही चलाया कोई खास बात है बात तो खास है लेकिन आप शॉटकाट शॉटकाट ये है डाडी के मैँ ऐक लरकी से प्यार करता हूँ का! लेकिन बेटे, हमारी होने धाद। वाली बहू वह तुम्हेरे साथ नहीं आई। डड़ी थोड़ी गड़वड है समझ गड़वड यानि के लड़के का बाप तुम्हारा रास्ते में रुकावड बनकर खड़ा हो गया फिकर मत करो हम उसे बंदुक मार कर बिठा देगे डड़ी वो ज़रा उमर वाले हैं उमर वाले जमान लड़की का बाप उमर वाला नहीं होगा ता क्या दूद निता बच्चा होगा नहीं डड़ी आप मेरा मतलब नहीं समझे हो जरा पुराने ख्यालात के हैं उनकी नजर में इश्क प्यार महबबद बुरी चीज़ है जुर्म है लड़ी फूल है लेकिन ड़ड़ी तुम बुड़े की फिकर मत करो तुम फारण जाओ लड़की को यहां लेकर आओ मैं शादी का बंदो बस करता हूँ मुझे मालूम था ड़ड़ी की आप ऐसे कहेंगे लेकिन ड़ड़ी दुनिया का कुछ तो ख्याल करना पड़ेगा लड़की के माबाब की इजज़त उनकी मान मर्यादा बर्खोदार मैं पूछता हूँ कि जब श्री कृशन जी ने रुक्मनी देवी का हरन किया उनसे सिर्फ एक बार वो भी तेरे लिए लेकिन मैं हाथ बात नहीं जोडने वाला हूँ वहाँ पर ओडर करने वाला हूँ सुनो मिस्टर मैं तुम्हारी बेटी को अपनी बहु बनाने आया हूँ अगर मान बेशा के वरना तुम्हें पित्वी राज-चोहान बनना पड़ेगा अब मैं तुझे क्या पता हूँ बटा जो नहीं होना था वो हो गया अब तो भगवानी उसकी रक्षा करे आपकी बेटी ने जो जहर पिया है वो मामुली नहीं है वो जान लेवा है आपको कुछ पेपरों पर सायन करने पड़ेंगे ताके हमें पता चले के आगे क्या जो पार वाही करने नहीं है तो अब मुझे क्प कीजिए बाहर जाए मैंदा भाहर जाए अब मुझे दिटब मत किजिए पार जाएंगे आउट बेटा, अब कैसी तब्यत है उमा की? वो जहर पिला कर पूछ रही है, अब कैसी तब्यत है? अगर उमा को कुछ हो गया ना, तो फिर मैं भूल जाओंगा कि मैं इंसान हूँ, जानवर बन जाओंगा, वैशी बन जाओंगा तो क्या घर होगे? मा डालोगे? तुम समझते हो, हमारे दिल में अपनी बेटी के लिए कोई प्यार नहीं, कोई चाहत नहीं, तुम समझते हो, हम इंसान नहीं जानवर है? जगमोन जी, अपनी बेटी से प्रेम करता है, उसके लिए अपनी जान देता है, उसकी जान लेवा नहीं बनता मैं भी मां को दुछ्मन नहीं। मैंने सिर्फ इतना काहा था कि मैं इस शादी के लिए तैयार नहीं। और अगर वो अपनी सित पे अड़ी रही तो मैं जहर भी का आत्मात्य कर लूँगा। मैंने उसे जहर भी के खुट कुछी करने के लिए नहीं काहा था। इसे कहते हैं कि अवलाग के हाथों माभाप के मुघ तमाचा। जग्मुन साहाबर आपनी जात पात धरम मजब इनकी जंजीरों में इतने जखडी हुए हैं कि आप वपी जयान दे सकते हैं लेकिन ये मैं पुझतों कि आपको हमारे खानदान के साधी निए जोड़ने में क्या befekt आज तक हमारे कंदान में किसी नादा में जयाद बेरादी से बाद शादी में की मंत वजोनależ नहीं हैं कि लिएलम और ना धर्म मजब की रुकावतों से रुख सकता है वो डॉक्टर जो आपकी बेटी का हिलाज कर रहा है उजे मौत और जिंदगी के फसे भवर से निकालने की कोशिश कर रहा है क्या वो आपकी जात का है आपकी बेटी को जो खून दिया जा रहा है वो खून देने वाला जी नहीं वो एक इंसान है येस वो एक इंसान है और जिंदगी में बहुत से ऐसे मुकाम है जहामें वो सब बाते भूला कर इंसानियत का रिष्टा अपनाना पड़ता है जाक्तों जी समझिए ये आप लोग किसलिए बहस कर रहे हैं उदर किसी की जान जा रही है और आप आप आसमें बहस कर रहे हैं लेखिए ये ऑस्पिटल है आपका घर नहीं है जिसकी जान आपके उस जान के साथ जुड़ी हुई है अब वो खत्रेते बिलकुल बाहर हैं आप बेफिकर रहे हैं आल दा बेस्ट भगवान तेरा लाख लाख शुग है तुने हमारा साथ दिया वाद जग्मोन जी आज तो भगवान ने आपका साथ दे दिया लेकिन कल अगर आपने बी बेटी की मर्जी का साथ नहीं दिया तो क्या गरंटी है कि वो फिर से तुन खुदकुशी नहीं करेगी जी मिस्टर जग्मोन मैं ठीक कह रहा हूँ आप मेरे बेटे को अपनी बेटी से आलक तो रख सकते हैं लेकिन अपनी बेटी को जाहर की बोतल से आलक नहीं रख सकेंगे इनकी बातों को गलत मत समझें लेकिन जरा सोचिये अपनी बेटी की बली चड़ा कर आप करना क्या चाहते हैं अपने अहंकार को जिन्दा रखना चाहते हैं या अपनी जिद को बस बैचिए बहुत उच्छा आप मैं अपनी बेटी की सिंदिगी के लिए अपने विचार हूँ अपने अधरसों को गुर्बान करतूगा यह चाहती जरूर हो की अरे यह क्या कर रहा हूँ मुझे मत चेड़ो अब ये काहे किला जान मन हमको आज अब ये काहे किला जान मन हमको आज प्यार करने का लाइसेन मिल गया दुनिया है लगपती हम है पतनी पती दुनिया है लगपती हम है पतनी पती अपना भी चक कर चल गया अपना भी चक कर चल गया प्यार करने का लाइसेन मिल गया दुनिया के अखिए हुआ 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 कि पुछ भी बोलो को कैती थी शादी के बाद अपने वादों को अब तूनी बादे जरा आगे आखों में दाख सारी अर्वानिचार शादी होती ही परदा खुल गया प्यार करने का लाई दिन मिल गया शादी होती ही परदा खुल गया प्यार करने का लाई दिन मिल गया करने का लाई परदा प्यार का अमधना हाहा जोल हाएा कि यारे लारे ये छुटी से पुड़िया मिले हमको जिने भी जिसमत से पड़िया मिले आदे जाते पठकते जो लग जाए हाँ है ता लगता है आपत की पुड़िया मिले मेरी आतन में दूशन किल गया त्यार करने का लाइशन मिल गया मेरी आतन में दूशन किल गया अब ये का है किलाज जानमन हमको आज जार करने का लाइसें मिल गया दैदी दैदी मुझे एक बहिया चाहिए ठीक है मुझे कोई अतराज नही है अपनी मम्मी से को क्या बात कर रहा है अब गुर्मानी सर सार भी आपको अपने आफिस में बलाया है ठीक है तुम जलो में आता हूं ओके सार विजय हमारे डिपार्टमेंट को नास है तुम जैसे बहुतर इंसान में पुलीस की वर्दी को अपना है हाला कि तुम्हारे पास दी हुई पुर्खों की क्रोड़ रुपए के जादाद भी है और तुम्हें नौकरी करने की कुई दूरूट में लेकिन तुम्हारे अंदर देश भक्ती का जजबा हम उसकी बहुत कदर करते हैं और फिर तुमने बांबे एहमदाबाद हाईवे वहाँ पर एक बहुत बड़ा गैंग है जो दिन दहाड़े लोगों को लूटते हैं और ओरतों की इजब भी लूट लेते हैं इस कतलो खून लूट मार और गुंडागरदी को रूपने के लिए पुलीस डिपार्टमेट ने हर तरह से कोशिश की लेकर उनकी हर कोशिश ना करता हूं बलके वादा करता हूं कि जब तक मैं इन मुझरिम को गिरफतार करके फांसी के फंदे तक न पहुचा दूँ तब तक जिंदगी का हर सुख चैन आराम मेरे लिए हराम हैं आएम रिली प्रवड अग्शु बड़ अग्शु बड़ अग्शु में तमाम मुझरिम कर लो इदर है कर लो इदर है कर लो कुछ भी आओ पी आओ पी आओ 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 इस डबल टू डबल थ्री चल यार कबसे बगबग कर रहा हूं एक चॉकलेट भी नी खाया गला सुग्या अच्छा मासर दो फैसर देना तुल्हाजी आप हमारी सहीली कासर अच्छी तरह खायाल रखियेगा पर आप इने छोड़ेंगा तो मैं इनका ख्याल रखूंगा एक गम सुपरक्लास बोटा सुने एक जी बिल्कतना हूआ सिर्फ दोसो साथ रुपे दोसो साथ रुपे दोसो साथ रुपे अजी एक अपन लुग को अब दक बैठे हुए जल्दी कीजिये लात हो जागी जल्दी कीजिये उटो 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 अंकल पहले तो तुम रोज अपने पिताजी के साथ शादी के लिए जगड़ा करते थे अगर मेरी शिलाशे शादी नहीं हुई तो मैं ये कर दूँगा, मैं वो कर दूँगा अब तो शादी हो गई, अब क्या करोगे? चुप, क्या बक्वास कर रहा है? अरे, इसमें बक्वास की क्या पास है? बताओ ना शादी के बाद क्या करोगे? सुनो, शादी तो हो गई, अब हम क्या करेंगे? तुम चुप रहो जी, और लोग बैठे विए हैं, शर्म नहीं हो मैं आपसे एक सवाल पुछता हूँ, चवाब दोगे? पूछो मान लो, कि भगवान आपके सामने आचा है, और पूछे, मांग बालग क्या मांगता है? तो तुम क्या मांगोगे? चलो, तुम बताओ, तुम क्या मांगोगे? मैं तो यही मांगूँगा, कि मुझे दुनिया का सबसे मालदार अद्मी बना दे मालदार? तुम तो अभी पढ़ते हो, दौलत मांगोगे, जानते हो, अगर मैं तुम्हारी जगे रहता, तो भगवान से क्या मांगता? क्या मंगते? मैं भगवान से मांगता, हे भगवान, मुझे अकल दे, बुद्धी दे एक दम बराबर, जिसके पास जोचिज नहीं होती है, वो भगवान से वह ही मांगता है, हे ना अकर? अड़ अड़ ये क्यों क्या? क्यों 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 करूच है हाँ हाँ करूच करूच और वो फोड़र जार प्रख आर आर मान एंग जआ जार आर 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 एंग जोगों ने जोगों ने मेरी आंकों के सामने मेरी भीवी की इजट रूटकर इसे चाकू मार मार कर जान से बार डाला उसके बहते हुए खून से ऐसे हांस कर हाथ रंग रहते हैं कैसे ये खून नहीं किसी बहती हुए नाली का पानी है इंस्पेक्टर साहब पानी इंस्पेक्टर साहब उनलोगों ने हमारा सब कुछ लूट लिया मेरा एक ही एक बेटा उस्से भी मा डाला मेरी बहु जिसके गले में हल्दी लगा मंगलसूत्र भी सूक ने भी नपाया था जालिमों उस पमित्र धागे को नोच डाला इसे विध्वा कर दिया इसकी जदलूटली इंस्पेक्टर साहब मैं पूछता हूँ उन जालिमों को रोकने वाला कोई नहीं या यह देश गुंडों औलुटेरों से हार गया है इंस्पेक्टर साहब इस अंसार में मेरे पिता के सिवाही मेरा कोई नहीं है और आज उन लोगों ने मेरे पिता को मार डाला इंस्पेक्टर साहब वो चीक चीक कर मुझे पुकारते रहे पर मैं उन लोगों के आवच के जाल में फसेदी इंस्पेक्टर साहब आप मेंसे कोई उन गुंडों का हुलिया बता सकता है इंस्पेक्टर साहब वो चारो गुंडे सटक पर जूपड़े हुए थे जैसे एक्सिडेंट में बिहोश हो गए हूँ हम लोग ने इंसानियत की खातिर उनकी मदद करनी चाहिए मगर वो तूई मटवट एव हंपर तूट परे हमारी बढ़्वर्ण ही कर दिए इंस्पेक्टर साहब आ आ नहीं ने एखमारे आशीय हालत कर दी हमारी डारो गब्राहट के वारे अंकल मुझे मालू मैं अंकल हाँ बेटे बताओ जल्दी बताओ जब हम लोग बस में आ रहे थे तो हमारी बस एक जगा रोकी और सब लोग चाहे नास्ते के लिए होटल में गए मैं और मेरा दोस्त एक दुकान पर चॉकलेट खरीदने के और उस उस वक्त पापरी कितनी बारानक अंगोटी है चल चल टोकलेट ले और भाग यहां से अलो टोनी मैं रंगा हां हां मैं बोल रहा हूं बारातियों से भरी हुई एक बस पूरे पांच लाग की तिजोरी है अब है नमबर रोट कर एंटी एस डबल टू डबल त्री वेरी गुड तुमारी बताईव इस अंगोठी को मैं उनकी मौत की जंजीर बनातूंगा मैं इन बे गुनाओं की जिंदगी तो नहीं लड़ा सकता लेकिन इनका खुन जो बहा है इन बेहनों की इसर जो लूटी है उसकी कीमत धर वसुल करूंगा अशारी से बुनना नहीं समझे और कुछ कलबर हो तुम मुझे इन फॉर्म कर देना और कुछ अब तुम चलो ओके हलो फाइफ फोर सिक्स फोर एट फोर क्या बात करते है अबे रंगा कभी नहीं चूकता क्या चाहिए सहब किंग साइज गोल फ्लैक सिंगल या डबल सिंगल और क्या चाहिए मुझे तू चाहिए अच्छा अब साफ साफ बता वरना दाड़ी को एक एक बाल और बाल के बाद खाल उखाड़कर दूप में उल्टा लटका दूप मैं तुझे एक बार फिर पुछता हूँ बता मुझे मालूम नहीं किसी को नहीं मैं अच्छी तरह जानता हूँ तू किसको फोन कर रहा था मैं यह भी जानता हूँ कि तू खबरी का काम करता है अब बता दे किसको फोन कर रहा था एक बार अप उन बोला ना किसी को फोन नहीं करता था साइब बार बार पुछेगा तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा साइब अच्छा नहीं होगा नहीं होगा। बजब वेगा। वेगा। एए एए I'm sorry. Excuse me, Inspector. I'm advocate घासवाला, M.A. L.L.B. यह मेरे client है, मैं इनका वकील हूँ, मैं इनको जमानत पर छुडवाने आया। यह कमीना तुम्हारा client है? Excuse me, यह कमीना नहीं, यह मेरा client है. यह तुम्हारा client होगा, लेकिन इस वक्ति मेरा मुझरिम है. Inspector, excuse me, यह मुझरिम है या नहीं, इसका फैसला अदालत करेगी, तुम नहीं. तुम्हारे इस client का, highway के कातिल और लुटेरों की गैंक के साथ संबंद है, advocate घासवाला. Excuse me, Inspector, लुटेरों से इसका संबंद है या नहीं, यह अदालत में साबित करना. और साबित करने के बाद सजा देने का काम भी अदालत का है, तुम्हारा नहीं. Excuse me, Inspector, तुम कुछ shortcut मार रहा हो, साभी कुछ हुआ नहीं, रपिटाई शुरू कर दी. तुम को इसको हाथ लगाने का कोई हक नहीं, तुम्हारी यह हरकत इंस्पेक्टर, तुम्हारी वर्दी में गडबड पैदा कर सकती है, तुम्हारे फीते कम करवा सकती है, excuse me. नहीं. जुर्म नहीं होंगे, तो अदालते बंद हो जाएंगी, वकील भीक मांगते फिरेंगे, पुलिस स्टेशनों पे ताले लग जाएंगे, और पुलिस वाले मजबूर होकर चोरियां शुरू कर देंगे, excuse me. लुक मिस्टर. यू लुक एट मी, इंस्पेक्टर. तुम इसे जमानत पे छोड़ते हो या नहीं? मैं इसे छोड़ने पर रजामंद नहीं हूँ. तुम रजामंद हो या नहीं, इसकी मुझे पढ़वा नहीं है, मगर अदालत ने अपनी रजामंदी का हुकम दे दिया है, तुम्हें इसे छोड़ना ही होगा, excuse me. ठीक है, तुम इसे आज सिर्फ यहां से ले जा सकते हो, लेकिन कल जब मैं इसे अदालत में खड़ा करके, इसे मुझेम साबित करूँगा, और कानून इसे ऐसी सजा देगा, जैसे माचिस की एक तिली से, पूरी गास जिल जाती है, मिस्टर घास वाला. Excuse me, Inspector, तुम्हारा नाम मिस्टर माचिस वाला होना चाहिए था, क्योंकि जिस तरह तुमने घास वाले का सही इस्तेमाल किया है, हाश्ता कोई नहीं कर सका, इसलिए मैं तुम्हारी इज़त करता हूँ, ठीक है, देखते हैं, माचिस घास को जलाती है, या घास माचिस को, कल अडालत में, एक्सक्यूज मी, या अनर, कई मासुम बच्चे कतल कर दिये गए, कई माओं को खून में नहला दिया गया, नए बहता जोड़े, सुहागराद मनाने से पहले, मौत की हागोज में सुला दिये गए, ये कतले हम अब भी जारी है, वो जालिम कातिल लुटे रहे हर रोज डाके कतल खून करते हैं, और साब बचकर निकल जाते हैं, उन जालिम का एक साथ ये खबरी है, रंगा, ये रंगा उन्हें खबरे देता है, और वो बदले में उसे कमिशन देती है, ये उनके जुर्म में बरावर का शरीक है, इसलिए मैं हदारा से दर्खास करता ह किसे सक्स सक्स सदादी जाए, ताके एक बार इसके साथियों के कदम भी डख मगा जाएं, और वो दोबारा जुर्म करने से पहले हजार बार सोचने पर मजबूर होई, एक्स्क्यूज मी योर ऑनर, माई डियर इंस्पेक्टर, तुम्हारे जैसा सच्छा, इमानदार और इ देश का नुकसान होगा, इसलिए, एक्स्क्यूज मी, इंस्पेक्टर, अपने मन में भलकती हुई जजबात की आग पर काबू रखो, और ठंडे दिल से मेरे सवालों का जवाब दो, ओके, तुमने अभी अभी जजबात में चिल्ला चिल्ला कर कहा, कि मेरे क्लाइंट तालुक है, गहरा संबंध है, एक्स्क्यूज मी, इंस्पेक्टर, क्या ये गहरा तालुक, ये गहरा संबंध तुमने अपनी आँखों से देखा है, नहीं, पट, पट को कट करो और जट से मेरे सवालों का जवाब दो, एक्स्क्यूज मी, तुमने अपने बयान में ये लि एक्सक्यूज में इंस्पेक्टर ये बत लेकिन किन्तु परंतु इनसे काम नहीं चलेगा। सीधे पॉइंक पर आओ। तुमने अपनी आखों से ये तालुक ये संबंध देखा है या नहीं। जी नहीं। मैंने देखा। थैंक्यू। एक्स्क्यूज में यूर। प्लीज नोट इस पॉइंट कि नहीं देखा। यूर। ये सच है कि मैंने उसे फोन करते हुए अपनी आखों से नहीं देखा। लेकिन उसे देखने वाला एक चश्मदीद गवा मेरे पास है। चश्मदीद गवा? कौन है ये गवा? राजू, एक दत साल का लडगा. एकक्स्क्यूज में यूर। मैं इस दस साल के लड़के से चंद सवालाथ करने की इजाधत चपा हूँ... इजाधत है... एक्स्क्यूजममि आप एतने छोटे हैं कि आप सई ढंग्से मेरे सवालों का जवाब दे सकेंगे। अगर आप सही डंग से सवाल पूछेंगे, तो आप सही डंग से जवाब भीटेंगे Excuse me, आपका नाम क्या है? बकीर साफ, आप भेरे हैं क्या? क्यों, क्यों, क्यों? अभी तीन मर्तबह मेरा नाम पुकार हो गया राजू, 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 राजू तुमको कैसे मालूम पढ़ा की रंगा विलन है? अहे, आपको वकिल किसम बनाया? परिक्षा में खुद बैठे था कि किसी और को बिढ़ाया था? Excuse me, objection your honor आप विरो और विलन में फारक नहीं समझते है? Your Honor, यह ब्लेड की साइस का लड़का, मेरी हिजदत के टुकले-टुकले कर रहा है, excuse me तो और क्या करूँ, आप बाते ही ऐसी करते हैं, ऐसी भायनक दाड़ी और मूच सिर्फ विलन लोग ही रखते हैं आप तभी फिल्में नहीं देखते हैं? फिल्में तो बहुत देखता हूँ, मगर जिस फिल्म की कहानी तुम यहां सुना रहे हो, उसमें तुमको कैसे मालूम पढ़ा कि विलन का नाम रंगा है? Excuse me, क्या तुमने उससे नाम पूछा था? उससे बाते की थी? छी, कोई भी शरीफ आदमी जिसमें जराभी अक्कल होना वह ऐसे लुच्चे लफंग से बाते करते? क्या मतलब? मैंने उससे बाते की मैं उसके बचाव के लिए लड़ रहा हूँ, तो क्या मैं लुच्चा लफंगा बेवकूफ हो? यह तो मुझे नहीं मालू, यह तो मैं आपकी पत्नी से ही पुछके बताऊं लुच्चुज मी यूर उनर, मेरे ख्याल में इसकी मा ने इसको हस्पताल में नहीं, अदालत में जनम दिया है, इसकी अकल देखिए, इसका कद देखिए, और वकीलों की तरह बहस करने का धंग बातचीत करते हुए देखा, तो तुम बता सकते हो, उसने फोन पर क्या बात की, क्यों नहीं, उसने कहा, मैं रंगा बोल रहा हूँ, एक शादी की बस से, पांच लाग किती जोरी हास लग सकती है, पस समर नोट करो, MTS 2223, और तुमने कैसे अंदादा लगाया, कि उसने फो उन पर जो खबर दी, वो मुझरमों को ही थी, वाकिन साथ, यह आपका पहला केस है, एक्स्क्यूज मी, हजारों केस लट चुका हूँ, तो बिचारे सब केसा फासी पे लटक चुके हूँ, एक्स्क्यूज मी, क्या तुमने रंगा को फोन करते हुए अपनी आखों से देख आखिए देखा लंगा को हीए आखिए हाउ definite मी, क्या था चुक्त रंगिया था, आ है था आखिए है। तुमको टेलीफोन नहीं नबर यान नहीं है, तुमको ये भी याद नहीं है कि उसने किस हाथ से हुमाया था उसके बावजूत तुम आवा करते हो तुमने रंगा को टेलेफून करते हुए देखा था आप टेलेफोन का रंग क्या है नंबर क्या है यह सब यानकी कोई जरुत नहीं एक्स्कूज्व में मिस्टर राजु जरुवत है और अभी मालूम पड़ जाएगा एक्स्क्यूज्मि तुमने कहा कि तुमने रंगा को देखा है वो देखने में कैसा था एकदम भयानक उसकी बड़ी-बड़ी मुचे है और घनी घुंगराली दारी जैसे हप्षियों के बाल होते है और वो गोल काला चस्मा लगाता है और उसके बाल भी घुंगराली है अगर दुबारा तुम्हारे सामने आ बताओ ये कौन है ये तो बिल्कुल रंगा जैसे लग रहा है बिल्कुल रंगा जैता है रंगा तो नहीं है ना नहीं नहीं यही रंगा है यही रंगा है तो अब वो देखो बताओ ये कौन है ये रंगा है एक्सक्यूज भी पहले तुमने कहा कि वो रंगा है कलती हो गई सर लेकिन ये ही रंगा है ये ही रंगा है तो फिर वो कौन है अब बताओ इन तीनों में से रंगा कौन है सुरे सर ये दूनों रंगा ने असली रंगा ये है ये भी रंगा है, वो भी रंगा है, वो भी रंगा है, जो दाली मुछ बढाले, वो रंगा है मेरे बाल भी घुंग राले हैं मैं भी दाड़ी मुझे बढ़ा लो तो मैं भी रंगा हूँ असल बात तो यह है कि तुमने रंगा को देखा ही नहीं तुम वही कह रहे हो जो इंस्पेक्टर ने तुमको सिखाया है तुम्हारा जूट पकड़ा गया तुम्हारी चोड़ी पकड़ी गई एक्स्क्यूज मी ओनर डिफेंस लॉयर एक चोटे से मासुम बच्चे को लजाने की कोशिश कर रहे है यह बच्चा यह गवाई देने आया है एक्जैमनेशन नहीं मिस्टर घासवाला गवाई की उमर का ख्याल करते हुए अपने सवाला जरा कायदे और नर्मी से कूछे एक्सक्यूज मी यो ओनर एक्सक्यूज मी राजू बेटे इन तीनों मेंसे असली रंगा कौन है बता सकते हो हां याद आया क्या इसके उंगली में खुपड़ी वाली अंगोटी होगी वह इसली रंगा है इन्हें अपने हाथ दिखाने के लिए गई है ओके एक्सक्यूज मी तीनों रंगाओं अपने अपने हाथ दिखाईए एक्सक्यूज मी राजु बेटे अब बताओ इन तीनों मेंसे असली रंगा कौन है जी मुझे मुमानी एक्सक्यूज मी यो ओनर वो बच जो लूटी गई थी जिसमें बहुत से मुसाफिर थे कुछ बच भी गए उन बचने वालों में सिर्फ यही एक दस साल का लड़का है जो कहता है कि उसने मेरे क्लाइंट रंगा को फोन करते हुए देखा ताज्जूब की बात और इससे भी बढ़कर ताज्जूब की बात तो यह है यूर ओनर कि यह इनका गवाह असली रंगा को पहचान नहीं पा रहा है एक्सक्यूज में यूर ओनर इसलिए मैं अदालत से दर्खास करता हूँ कि सिर्फ शक की बुनियाद पर मेरे मुवक्किल को सजा न देते हुए अदालत रंगा को बेकसूर करार दे और उसे रिहा करते एक्सक्यूज मी यूर ओनर बैट्स आल मुल्जिम रंगा जिसे डकैती और कतल करने वालों के साथ होने के शक्त में है ग्रिफतार करके इस अदारत में पेश किया गया है लेकिन प्रोसिक्यूशन इसके खिराफ कोई ठोज सबूत पेश नहीं कर सका और प्रोसिक्यूशन ने जो एक वाहिदगवा पेश किया है वो भी रंगा को ठीक तरह से पैचान नहीं सका इसलिए अदारत इस नतीजे पर पहुंची है कि रंगा को महस शक्की बुर्याद पर गरिफतार किया गया है इसलिए अदारत रंगा को बेकसूर मानते हुए इस मुकदमे से बरी करती है excuse me inspector damn your bloody excuses गवाज, थबूत. अगर अदालतों के कानून सिर्फ गवाओ और सबूतों के बल पर फैसला करते रहेंगे तो कोट के कटेरे में नातक चलते रहेंगे, मुझरिम खुले आम जुर्म करते रहेंगे तो फिर पूलिस की जरूरत क्या है, ये अदालत का फाइना क्या है ये क्या हो रहा है, तुमको क्या हो गया है, अकेले में क्यों बढ़ बढ़ा रहे हो मेरा सर मत फिरा हूँ मा, मेरे सिरे में आग लगे हुई है और तुम कह रही हो कि मैं बढ़ बढ़ा रहा हूँ तो इसके लिए मुझ पर क्यों बिगड़ते हो तुम पर क्या मैं सारी दुनिया पर बिगड़ रहा हूँ मैंने अपनी जान की बाजी लगा कर उस गुंडे बदमाश को गिरफतार किया उसे अदालत में पेश किया लेकिन उस चालबाद वकील ने अदालत के कमरे को स्टेज बना कर ड्रामा किया कानून के शब्द को और उसके दाव पेश से खेल कर उस मुझम को साब बचा कर ले गया लानत भीजो उस पर तुमारी नौकरी ऐसी है ऐसे लोगों से सुभा शाम तुम्हारा वास्ता पड़ेगा छोड़ा ला उन्हें छोड़ दू जो हर रोस सुसाइडी का नुकसान कर रहे हैं यह जहरीले सांप है उमा और तुम कहते हैं कि मैं उन्हें छोड़ कर खामुश अच्छा बाबा मत बैठों खामुश पहले काफी तु पीलो ना कर्रेकोन भर्रेकोन तुम सेम्मक्तर पोलिकोन आपकेलाल पिकलेपाल कुसाखती लागेको कर दो तुम कहते हैं अङो गएगे सांपमुश पहल यह ज़न सते हैं कर दो कहते लанс हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ है हुआ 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 है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि ला कि गूँट ए ए सुनो ना सुन लो जहरा शीशा कहें बंद खली लगती हूँ इतने साल देत गये फिर भी जई लगती हूँ सुन लो जहरा शीशा कहें बंद खली लगती हूँ इतने साल देत गये फिर भी जई लगती हूँ आए प्यार बार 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 मुझको हाए छेड़े कौन आए प्यार बार बार मुझको हाए छेड़े कौन आखे लाल बिख्रे बाल कुंसा दर सिला के कौन आए प्यार बार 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 बड़े यह तो का ख़बर लाया है जानी क्या ख़ुश्खबरी लाया है उसके बदले हम आदा लूटा हूँ अमाल और शेर की आधी लड़कियां तुम्हे इनाम में देते हैं अब अपने कलेजी की आख को मैं उस इंस्पेक्टर के खून से बजाओंगा बड़े तुम अकेले नहीं जाओगे हम लोग सब साथ में मिलकर धाई इंसानों के खांदान को शांदार तरीके से उपर पहुचा देंगे अब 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 मा बाहर जाते वक्त ताला ठीसे नहीं लगाया था लगाया था दो तीन बार खेच के भी देखा था चलो अब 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 वोग या अब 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 क्या था क्षार प्रोडाराख करें ये तो मामूली सा नमूना है अगर दोबारा हमें गिरफतार करने की कोशिश की तो ऐसी अंगिनत लाशे तुमें लटकते हुई नजर आएंगे उसमें तुम्हारी बीवी और बच्ची की भी लाश हो सकती है क्या सर्दार और क्यों हराम की कमाई गिन रहा कमीने इस पाप की तीजोरी में कितने जुम जमा कर रखे हैं कभी वो भी गिने हैं पाप फुन जुर्म गुना ये गिनना साधू का काम है और रंगा साधू नहीं है इंस्पेक्टर पता उस बच्चे को किस ने मारा मुझे नहीं मालूम बेजय रंगा के वकील ने तुम्हारे खिलाफ मुकदमा दायर किया है कि तुमने जान बूच कर प्लान बना कर उसका खून किया है इस मौमले की च्छान बिन के लिए डिपार्टमन ने एक इंक्वारी कमिशन बे कायम किया जब तक उस कमिशन की रिपोर्ट नहीं आ जाती तो मैं अपने ओदे से सिस्पेंट किया जाता I'm really sorry सर मेरी रंगा से कोई दाती दुश्मनी तो थी नहीं जो मैं उसका जान बुचकर खून करता मैं उससे सच और गुलवानी कोशिच कर रहा था और उसमें यहादसा हो गया कानून की नजरों में तुम्हारे इस बयान की कोई कीवद है पुलीस अफसर का काम है कि वो मुझरिम को गृफतार करें और उसे अधालक तक लिया है किसी से सच गुलवाने के लिए उसको सजा देने के लिए उसका कोई हक में वा साव वा हम सिर्फ मुझरिम को गृफतार कर सकते हैं उनसे सचाही नहीं उगलवा सकते हैं क्योंकि कानूने हम पे बंदीशे जाल रखी हैं तो फिर जर्म कैसे खतम होगी इंसाफ की जीत कैसे होगी सचाही जिंदा कैसे रहेगी एक इंसान के तोर पर मैं तुम्हारे जजबास समझता हूँ है लेकिन एक पलीस आफसर की हैसी से मैं मजबूर हूँ I have to suspend you and I'm very sorry for that Thank you sir Thank you very much Daddy Daddy आपकी कार बहुत अच्छी है Thank you very much I am a I am a I am a I am I am I am I am इसरा क्या है दोनी यह खिलोने किसे दिया एक अंकल ने दिया तेरे पाद अपने खिलोने नहीं है जो किसी से भी खिलोने ले लेती है पिकी उठो यह क्या मुसीबत है बाहर का गुस्जा बच्ची पर क्यो उतार रहे हो तो क्या करो इसके पाद अपने खिलोने नहीं है क्या जो रहाचल देख आजमी ने इसे खिलोना दिया यह उठाकर घर ले आई आप इने तो मेरे ले बेजा था मैने किसने का तुमसे वह अकली अंकल है इसके पाले अंकले क्यातु को अंकली तो क्यातुन अंकली तो यह सब क्या है अगर अगर एक पाल भी तेर हो गई होती है तो हम सब के टुकड़े हो गए होते हैं पता नहीं वो कौन सालिम है जो मेरी बच्ची की चान लेना चाहता है सुनिये मैं पिंकी को उसके स्कूल छोड़कर आती हूं ठीक चलो चलो बीटो बाइ लड़ी बाइ ठेरो मा आ बेटा बार आ जाए इसके स्कूल को देर हो रही है यह स्कूल ले जाएगी आओ क्यों तिर्फ यही नहीं तुम भी गए नहीं जाओगी अरे लेकिन मैं तेखो मा मैं किसी काम से बाहर जा रहा हूं जब तक मैं वापस ना लोटू हूं तुम दर्वाजा अंदर से बंदी रखना और तब तक मत खुलना जब तक तक तुम्हें यकीन हो जाए कि वो कोई जान पैचानवाला है यह मैं हूं ठीक है चलो जाओ झालो जाओ कुछ कुछ कौन है कौन है मैं हूँ मत दर्वादा खुलो मेरी तो जान ही निकल गई थी तुम मुझे इस तरह डराया मत करो मैंने कहां डराया तुम्हे डराया नहीं तो और क्या अभी अभी बाहर गये थे और फॉरण वापस आ गये और जोर-जोर से घंटी बजाय जा रहे हूँ ऐसा लगा जैसे कोई बम लिये भाहर खड़ा है मैं तर्वादा खुलूंगी और वो अंदर फिक देगा उमा मेरा भी तुम दोनों को अकेले छोड़ पर जाने को जी नहीं चाहा ना जानि शेयतन में किसी क्यसी खैल पएदाओने लगी और मैं फॉरन गवरागर वापस लुट आया पिंगी कहा है अभी यही थी पिंगी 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 का ओ बढ़ा पिंगी कब था गयी पता नहीं कहा चलिए बिंगी, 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 तुक्डे कर दे, अगर मेरी बच्ची को छोड़ दे, विजे मेरी बच्ची लादो, मेरी बच्ची लादो Pinky? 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 Hi बदमाश, तु यहां चुपी बैठी है, और हम तुझे धून-धून कर थक गए तुने तु नहीं तुम दोनों को कैसे फसाया बदमाश करें की चुपी बहुर वह वह, इंस्पेक्टर बजगा, अबारे प्लान की तुममममममम बैन प्रक्षय उड़गा है क्या बगता है क्या हो बजी क्या हुआ? क्या हुआ? कुछ नहीं कोई सपना देख रहे थे क्या? हाँ सपना ही तो देख रहा था लेकिन जो सपने में देखा वो आखिकत में नहीं देखना चाहता ये क्या कह रहो तुम ठीक कह रहा हूँ मैं अपने फर्स के खातिर अपनी बली दे सकता हूँ लेकिन तुम दोनों की बली नहीं दे सकता कली डैडी के पास फाम पर जाएंगे क्या हूँ अपनी पंक्चर हो गई है ज़र ठीक कर दो अच्छी बाद ममे मुझे चॉकलेट चाहिए चॉकलेट? यहां कहा चॉकलेट मिलेगी? कोई दुकान भी तो नहीं है ममे प्लेज मुझे चॉकलेट चाहिए ममे प्लेज मुझे चॉकलेट चाहिए यहां नस्देख में एक दुकान है, मैं पिंकी के लिए चॉकलेट लेकर अभी आती हूँ जल्दी आना सुनो, तो फाइस्टार देना चली चली, तुमारी मुस्कुरार तो इस चॉकलेट से ज्यादा मीठी है सुनो, जली मुस्क्टार! सुनो, ऴुमारी मुस्क क्पॉल सुनो सुना पक्रा, पक्रा वीजे, वो खुनी हमारा पीछा कर रहे है, चल दियो सुनिये, पिंकी को पदाजी के पास ही रहने दीजे, मैं तुमारे साथ चलूगी उमा नहीं वीजे, मैं तुम्हें अकेले नहीं जाने दूगी तुम मेरी साथ चलकर मुझे कमजोर कर दोगी, वह पागल कुते हैं, उनकी नस नस में शैतन बसा हुआ है जिन से उनको फाइदा होता है, उनका भी खुन कर देते हैं, जिनसा नहीं होता है उनका भी जब तक मैं उन Щुनी खुन कर देता, तुम्हें यही देना होगा विजे ठीक कहता है बीटी, मैदाने जंग में लड़ने वाले बहादूर का दिल पत्थर का होता है और उसके साथ में रहने वाली बीवी का प्यार उसे मोम बना देता है, इसे जाने दे, चाव विजे, विजे होकर वापस आना थेंक यू डेडी, बाई कर 니 अफू यू बाउ लगाद का देजे हो इसे जाने रहाले दो! पाली के स्टारी जिल प्लिया प्लिया थार। कर दो खन्यूब क्या भाओ कồiा है प्झमा मुझ क है में प्झमा कि मुझमा प्रदार मंत्री इस हेलिकॉटर बैटकर हमारे बोजन पराएंगी और हम उनका स्वागत करेंगे और ये अमारे प्रदार मंत्री का दूसरा प्लेन है ये ऐसे उड़ेगा वालों टूक कियो उड़ेगा पर फिंकी तुम दून अंडर जाओ wünsche कर एंद Si ke रर जाचराइब एं पनोखिर, तो आखिए रनुडनी ही Тем ju 此 ही ओखिड़ या ऎकर विस、、 कि अलाग एपकर बींजिया ओजसों उखिलिया इछिया कुछ पर रहे नराम पहाच मैंना ए spricht लुझ.. हुण स्टुड़ाँ! हुण! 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 हाँ! ह strategic! हाइ!! हुण! हुण! पर्षे,aaots That Be bemis! हुछ! Karmaaah... Heeeuy... गु़नाई! बस्टदी, 1 बस्टदी बस्टदी परनाई! परनाई! जय है उने उनने, उने! डनने! उने, उनने? persu़ होुआ? विजे मेरे चिंता मत करो, मुझे कुछ नहीं होगा, वो शेदान लोग उमा और पिंकी को उठा कर ले गए, उनका पीछा करो, उन्हें बचालो बेटाई, जाओ, जाओ विजे जाओ तुमने कुछ नहीं बिगड़ा जनी, तुमारे उस वर्दी वाले पती ने बिगड़ा है, उस मखमली कबूतर से हमने कहा था कि शेरों के मूँ में गर्दन डालके, जोच मारने की कोशिच न करे, वरना गर्दन कट जाएगी, मगर वो कबूतर नहीं माला, अगर वो हमें पक चेस, पर दिया जाएगी, चेस, बड़ा है, आरे है, ट्रेन वो देखो, सामने से तुमारी मौत दोडी चलिया रही है चलते है, जेदान हा, पर पेजियत में कचचिक! वेजाज़! वेजाज़! मुण्याज़! मुण्याज़! कर दो कर दो कर दो एका है बस पेटे बस मैं जानता हूँ तुम्हां दिल पर वो जखम है जिसका दन्या में कोई हिलाज नहीं वो आग लगी है जो जिन्दगी बार आशू बहाने से भी नहीं पुछ सकती मैं जानता हूँ तुम उन शैतानों को खतम करके लोगों को सुक देना चाहते थे लेकिन उसके बद्रे में तुम्हारा अपने सुक लुटकिया यहीं जिन्दगी का असूल है पेटे इस चिता की आग में आशू बहाने के बजाए इसकी आग को दिल में इंतकाम बनाकर तुम उन बदमाशों की तलाश में निकल पड़ो जाओ उन शेतान और मुझ्रमों को जला कर रख दो जिनने तुम्हारा घर उजाड़ा है आज से तुम्हारी जिंदगी का एक ही मकसद है इंतकाम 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 झाल हुआ है ए छोक्रा क्या चाहिए साप दो अंडे लेके आ बहुआ है हुआ मुझ पर इसा जुलुबत कीजिये साब माफ कर दो अब तक तुम दूसरों की जिन्दगियों को खिलोना बना कर खेलते आये हो आज खिलोना बनने की तेरी बारी है कमीने साब मुझे बख्ष दो साब जब दूसरे इसी तरह रो रो कर तुझ से जिन्दगी की भीग मांगते थे तब तुम लोग कहे के लगाते थे अब लगा अहराम खोर अब बख्ष की दिखा नगसर मत कीजिये साब मुझे बख्ष दीजिये मुझे मत मारो आज तुझे पता चल रहा है कि जिन्दगी कितनी हसीन चीज है कुछ देर के बाद ये गारी यहां से हट जाएगी और तेरी बख्षूरत लाश खुबसूरती से यहां लटक क्यों नदर आएगी साब ऐसा मत करो साब प्लीज साब ऐसा मत करो साब अलो पुलीस टेशन मुझे सिर्फ इतना बताना था के बंबेपुना रोट पर पनवल से दस किलो मिटर आगे एक पीपल का पेड है उससे एक आदमी लटक रहा है ज़रा जाकर देखिए के वो जिन्दा है या मर गए सर एक बात मेरी समझ में नहीं आती वो आदमी था कौन जिसने इसी पेड़ पर लटकाया हो अरे चौखट राम जी अगर ये मालूम होता के इसे पेड़ से किसने लटकाया है तो इंस्पेक्टर सहाब ने अभी तक उसे गिरफतार निकल लिया होता सर रप हे उड़ा हो गया मेरे नाम की ऐसी की तैसी करने वाले तेरी ऐसी की तैसी तैसी टॉनी, हम कसम खाते हैं जब तक उस इंस्पेक्टर के खून से तेरे कबर पे छड़काव न कर दे हम पे जिंदगी एक हरैश और हराम हराम है झाले तैसी कि अच्छा करने की माफी चाहता हूँ दरसल बात यह है के बंबेपूना रोड पर एक चोटी सी छाय की दुकान है वहाँ एक आत्मी का खुन उगया है मेरे खैल मेन जिसने भी ये खुन किया है पड़े ही इतमिनान के साथ किया है आराम के साथ जाट प्राव के साथ चेङ्रट्पी है और आराम के साथ खुन कर साथ उंगलियूं के निशान पेरों के निशान सब यही साबित करते हैं कि कातिल सिर्फ तोनी ही आई आप क्या भखवास करते है तोनी फासी का फंदा लगाकर मर चुका है हम लोगों ने अपने हाथों से उसे दफन किया है वो कतल कैसे कर सकता है आप ठीक कहते हैं सर उसकी कबर पर फटका मारकर मिट्टी मैंने ही डलवाई थी ये सुनिए वो मर चुका है दफन कर दिया गया है तो कबर फाल कर बाहर निकलाओ चलो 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 जल्दी करो हर्या फर्या में पर ठाइम नहीं है अगर मुझे खुछ सा आगया मैं तुमारी कबर खोद कर खुद खोजाओंगा सर मुझे ये मुर्दा बहुती फोर्ट्टी लगता है दिन भर मट्टी की नीचे पड़ा रहता है और रात को कंबल की तरह मट्टी को हटा कर बाहर निकलता है खून करता है वापस जाता है मिट्टी के कबर पर लेट कर कंबल की तरह मट्टी को ओड़ कर सो जाता है उल्लू के पठ्थे यह अकल की बात तुम्हारी खूपडी में कैसे आ गई क्योंकि अकल की बात आज़ती ही सर्भ मेरी खूपडी में या इसपेटर सहाप की जगो का भी खून कर दिया है और अब हमारी तलाश में निकल पड़ा है मैं उस इस्पेक्टर के बच्चे को जिन्दा जला कर खा कर दूँगा नहीं बड़े होड़े नहीं छोटे के होते हैं ये काम तुमको नहीं करना चाहिए मैं आज उस हराम के बिल्ले को खटन कर दूँगा उसके खून का छिड़का तोलने की कपर पे करके मैं लोटूँगा कर्दाद से सब्सक्राइडने में इसके जड़े से सब्सक्राइडने का ताँगा कर दो लेके वाटने की कर्या मुझे तुमको अर्छने की तूटने के वाटने की दिए आप प्टाज अवाज। है है नाँ नाइ राइ है राइ मस्तर No, no नई, नई, नई! No, no, no No, no, no अब एनामाद? अब एनामाद? तुने मेरे तीन साथियों का खुन किया है, मैं तेरे खुन से अपनी प्यास बुचाँगा। जैनी, यह क्या कर रहा हूँ? जैनी, यह क्या है? मैं अपनी गल्दी के मादी मंगताँ, मैं तुम्हेरे पहर पढ़ताँ मेरी बीवी भी इसी तरह रो रो कर तुझसे अपनी जिंदगी की भीक मांग रही थी मांग रही थी वो गिड़गिड़ा रही थी और तु उसकी मौत पर हस राधा कमी ने कहके लगा रहा था आज भी हस? लगा कहके अपनी मौत पर नहीं वो देख वो देख वो देख मिर भाइ मेरी मां मेरबाप मेरबदा आंे आं रोका आं दोका बचाए मेरबबफ कोज़ए प्रिक हाव व nu दषे देष्ट को दोसे । सुछ TD area कि अज़ाए उन चारों का खूल तुम ने किया है। यह सर्ट मैंने उन चारों के गुनेगार शरीर से उनकी गंदी आत्मा निकालकर उन्हें मौत के हवाले कर दिया। मैं ही उनका कातिल हूँ। लेकिन आपको ताज्यव हो रहा होगा कि अगर मैं उनका कातिल हूँ। तो कतल की जगह पर टोनी की उंग्रियों की निशान कैसे पाए गए। मैंने टोनी की कबर खोटकर उसकी हतेलियां काट ली थी। उसके जूदे निकालकर खुद पहन लिये। उसकी हतेली की खाल निकालकर अपनी तस्तानों पर चड़ा लिये। इसलिए अर जगह जहा मेरा हात लगता तोनी की उंग्रियों की निशान बन जाते। जहां मैं जाता तोनी के कदमों की चाप बन जाती। और इस तरह मैंने उसके तीनों साथियों का खुद कर दिया। लेकिन क्या तुम जानते हो कि कानून तुम इस जर्म की कितनी सक्त सदा देगा? सजा, मैं अगर चाहूं तो कानून मुझे सजा दे ही नहीं सकता क्योंकि कानून के पास मेरे खिलाफ ना कोई सबूत है ना कोई गवा मैं अगर चाहूँ, तो सारी उम्र आजधी की जिंदगी गुज़ार सकता हूँ, लेकिन मैं कानून की नोकरी से भल! अलग हो गया हूँ! मगर कानून का घद्दार नहीं हूँ! मैं इंसाफ को धोगा देकर जिंदा नहीं रहना चाहता हूँ! वैसे भी अभी जिन्दगी में रह क्या गया मैं अपना जर्म कबूल करते हुए हर सजा भुगतने के लिए तेयार हूँ दियाजी साब प्लीज अरेस्ट में अजीव चीज है ये नाए हजारों इसे ने घर में ताए करे है फिर भी राज देखिये बंधी है पट्टी आँख पे के जूट सची नजर ना आए ये हो रहा है आज देखिये आखे भरी है और हत करी है हम का मिला ये इनाए हम का मिला येघ स्ची नाए का मिला ये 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 झाल झाल